आप में से मेजोरिटी लोग इस बात को जानते होंगे कि भारत एक बहुत बड़ा ऑयल इंपोर्टर कंट्री है, लेकिन इंपोर्ट करने के साथ साथ आज भारत दुनिया के 40 अलग अलग देशों को ऑयल एक्सपोर्ट भी करता है। हर साल बिलियन ऑफ डॉलर के इस ऑयल को एक्सपोर्ट किया जाता है और रशिया यूक्रेन युद्ध की वजह से भारत का ऑयल एक्सपोर्ट और ज्यादा बढ़ चुका है। शुरू है युद्ध की वजह से अमेरिका सहित कई यूरोपीय देशों ने रशिया के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए, जिसके कारण रशिया ने भारत को सस्ता क्रूड ऑयल ऑफर किया, जिसके चलते भारत में मौजूद इंडियन ऑयल, बीपीसीएल, रिलायंस जैसी बड़ी ऑयल रिफाइनरी कंपनीज ने अलग अलग petroleum products बनाए और अमेरिका सहित यूरोपीय देशों को काफी लार्ज अमाउंट में ऑयल को एक्सपोर्ट किया है। वहीं भारत ने रशिया से ऑयल इंपोर्ट करने में एक अलग ही वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। भारत ने एक दिन में 16 लाख बैरल तेल को रशिया से इंपोर्ट किया है। और अगर हम मेजोरिटी एक्सपोर्ट की बात करें तो हमारा सबसे ज्यादा तेल एक्सपोर्ट किया जाता है US, UAE, Netherland, China, Saudi Arabia, Singapore सहित 40 देशों में। बात करें आज की मेन खबर के बारे में तो भारत ने दूसरे देशों में पाइपलाइंस को बिछाने का काम शुरू कर दिया है, जिससे ऑयल एक्सपोर्ट की जो फ्रीक्वेंसी है वो प्रॉपर मेंटेन रहे। 18 मार्च 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और शेख Hasina ने मिलकर के भारत से Bangladesh के बीच में करीबन 131.5 किलोमीटर लंबी नई डीजल पाइपलाइन का उद्घाटन किया है। इस पाइपलाइन का सिर्फ 5 किलोमीटर हिस्सा भारत के अंदर है, बाकी बचा हुआ 126.57 किलोमीटर का हिस्सा सिर्फ Bangladesh के अंदर मौजूद है। इस पाइपलाइन को बनाने में करीबन 377 करोड़ रुपए का खर्च आया है और इसको असम की नुमालीगढ़ रिफाइनरी से लेकर के Bangladesh petroleum corporation Parbatipur depot तक पहुंचाया गया है। भारत हर साल इस पाइपलाइन की मदद से 2.5 लाख टन डीजल को एक्सपोर्ट करेगा। कुछ ही समय में इस पाइपलाइन की कैपेसिटी को और ज्यादा बढ़ा दिया जाएगा, जिससे 4 लाख टन डीजल डायरेक्टली Bangladesh में एक्सपोर्ट किया जा सके। आज Bangladesh अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए 66 लाख से लेकर के 77 लाख डीजल इंपोर्ट करता है। जहां भारत और Bangladesh के बीच में ये डील द्विपक्षीय संबंधों को और ज्यादा मजबूत करेगी। इसके अलावा हमारे पड़ोस यानी Bangladesh में बढ़ रहे चाइनीज बिजनेस को रोकने में भी काफी ज्यादा हेल्प करेगा। 2017 और 18 में भारत ने Bangladesh के साथ में इस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन किया। इसके अलावा कई बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर और पावर प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी Bangladesh के साथ में भारत करंटली ऑपरेट कर रहा है। भारत और Bangladesh की इस डील के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।